साथियों, विश्व भारती तो अपने आप में ज्ञान का वो उन्मुक्त समंदर है, जिसकी नीव ही अनुभव आधारित सिख्षा के लिए रखी गई ज्ञान की क्रियेटिविटी की कोई सिमा नहीं होती है, इसी सोच के साथ गुरुदेव ने इस महान विश्व विद्याले की स्थापना की थी आपको ये भी हमेशा याद रखना होगा कि ज्ञान, विचार और स्किल स्टेटिक नहीं है, पत्थर की तरह नहीं है, स्थीर नहीं है, ये जिवन्त है, ये सतत, चलने वाली प्रक्रिया है और इसमें कोर्स करेक्शन की गुंजाइज भी हमेशा रहेगी, प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट, लेकिन नौलेज और पावर दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आते हैं, जिस प्रकार सत्ता में रहते हुए संयम और समवेदन सिल रहना पड़ता है, रहना जरूरी होता है, उसी प्रकार हर विद्वान को, हर जानकार को भी उनके प्रति जिम्मेदार रहना पड़ता है, जिनके पास वो शक्ती है, आपका ज्यान सिर्फ आपका नहीं बल्कि समाज की देश की अरे भावी पीडियों की भी वो धरोर है आपका ज्यान आपकी स्कील एक समाज को एक राष्ट को गवरवानवित भी कर सकती है और वो समाज को बदनामी और बरबादी के अंदकार में भी धकेल सकती है इतिहास और वर्तवान में ऐसे अनेक उधारण है आप देखिए जो दुनिया में आतंग फ्यला रहे हैं जो दुनिया में हिंसा भला रहे हैं उनमें भी कई highly educated, highly learned, highly skilled लोग है दुसरी तरफ ऐसे भी यह लोग हैं जो कोरोना जैसीक महामारी से दुनिया को मुक्ती दिलाने के लिए दिन राथ अपनी जान की बाजी लगा देते हैं, अस्पतालों में डटे रहते हैं, प्रयोग सालाओं में जूटे हुए हैं यह सिर्फ विचारधारा का प्रश्ण नहीं है, मुल बातो माइंड सेट का है आप क्या करते हैं, इस बात पर निर्भर करता है कि आपका माइंड सेट पॉजिटिव है या नेगेटिव है स्कोप दोनों के लिए हैं, रास्ते दोनों के लिए उपन है आप समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं या फिर समाधान का ये तै करना हमारे अपने हाथ में होता है अगर हम उसी शक्ति उसी सामरत है उसी बुद्धी उसी वैपको सदकार्यके लिए लगाएंगे तो परणाम एक मिलेगा दुषकर्म के लिए लगाएंगे तो परणाम दुषकर्म неका अगर हम ही सिर्फ अपना हीत देखेंगे तो हम हमेशा चांगरों तरफ मुसीबते देखते आएंगे, समस्याय देखते आएंगे, नाराज़्गी देखते आएंगे, आक्रोष नजर आएगा, लेकिन अगर आप खुद से उपर उट करके, अपने स्वार्थ से उपर उट करके, नेशन फर्स की एप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तो आपको हर समस्या के बीच में भी सॉलूशन ढून देने का मन करेगा, सॉलूशन नजर आएगा, बूरी शक्तियों में भी आपको अच्छा ढून देने का, उसमें से अच्छाई का परिवर्तन का मन करेगा, और आप सित्या बढ़लेगे भी, आप स्वायम भी अपने आप में एक सॉलूशन बन करके उपरेंगे, अगर आपकी नियत साब है, और निश्ठा मा भारती के प्रती है, तो आपको हर निन्ने, आपको हर आच्रण, आपको हर कृती, किसी ने किसी समस्या के समाधान की तरफ ही बढ़ेगा, सफलता और असफलता हमारा वर्तमान और भविश्चताई नहीं करती है, हो सकता है, आपको पिसी फैसले के बाद जैसा सोचा था, वैसा प्रणाम न मिले, लेकिन आपको फैसला लेने में डरना नहीं चाहिए, एक युवा के रूप में, एक मनुष्य के रूप में, जब कभी हमें फैसला लेने से डर लगले लगे, तो वो हमारे लिए सबसे बड़ा संकट होता है, अगर फैसले लेने का होसला चला गया, तो मान लीजिए का आपकी युवानी चली गई है, आप युवा नहीं रहे हैं, जब तक भारत के युवा में नया करने का, रिस्क लेने का, और आगे बढ़ने का जजबा रहेगा, तब तक कम से कम, मुझे देश की भविश्की चिंता नहीं है, और मुझे जो देश युवा हो, 130 करोड आबादी में, इतनी बड़ी तादाद में। युवा शक्ती हो, तो मेरा भरोशा और मजबूत हो जाता है, मेरा विष्वास और मजबूत हो जाता है, और इसके लिए आपको जो सपोर्ट चाहिए, आपको जो माहोल चाहिए, उसके लिए मैं खुद भी और सरकार भी इतना ही नहीं 130 करोड का संकल्पों से भरा हुआ सप्रों से लेकर के जीने वाला देश भी आपके समर्थन में खड़ा है